जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार the logical science में। मैं हूं alok singh aatish और आज के इस वीडियो सेशन में हम लोग बात करने वाले हैं atomicity की parmanukta की। जी हाँ दोस्तों, केमिस्ट्री के इस टॉपिक से भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। तो आज के इस वीडियो सेशन में हम लोग atomicity के बेसिक कंसेप्ट को समझेंगे, साथ ही atomicity का क्या टाइप होता है इसको समझेंगे और फिर इससे संबंधित एग्जाम्पल क्वेश्चन करेंगे जो कि आपके पिछले ग्रुप डी एग्जाम में पूछे गए हैं। और हाँ, आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूँगा कि आज के इस सेशन का जो भी एग्जाम्पल क्वेश्चन है उसका pdf आपको कहाँ मिलेगा, ये हमारे Telegram Group से मिल जाएगा, जिसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, आप वहाँ से जा कर के ले सकते हैं। साथ ही आप सबों से कहना चाहूँगा कि बने रहिएगा वीडियो के अंत तक। आज के बाद आप atomicity के प्रश्नों को सीटी बजाते हुए आसानी से सॉल्व कर लेंगे। तो आइए बिना अपने समय को गंवाए हुए शुरू करते हैं आज के इस सेशन की और देखते हैं एग्जाम रेलेवेंट क्या कुछ सीख पाते हैं। दोस्तों, जब हम लोग atomicity की बात करते हैं, parmanukta की बात करते हैं, तो हम सबों के माइंड में सबसे पहला क्वेश्चन यही आता है कि सर atomicity क्या होती है, parmanukta क्या होती है। तो मेरे मित्र, बड़ा ही सरल शब्दों में आप सभी ध्यान में रखेंगे कि किसी भी अणु में जितना परमाणु उपस्थित होता है वही उस अणु की क्या कहलाती है, parmanukta कहलाती है। तो आप चाहें तो इसको एज ए डेफिनेशन लिख भी सकते हैं कि किसी भी अणु में, किसी भी अणु में उपस्थित, किसी भी अणु में उपस्थित परमाणु की संख्या, परमाणु की संख्या उस अणु की, उस अणु की parmanukta कहलाती है, उस अणु की parmanukta कहलाती है। और इसी को हम लोग इंग्लिश में क्या कहते हैं, तो सर इसी को हम लोग इंग्लिश में atomicity कहते हैं। या फिर आप चाहें तो इसको इंग्लिश में भी डिफाइन कर सकते हैं कि the number of atom present in a molecules is known as atomicity of the molecules. क्या कह सकते हैं कि the number of atom present in a molecules is known as atomicity of the molecules. या सरल भाषा में आप सभी को याद रखना है कि किसी भी अणु में जितना परमाणु होगा वही क्या कहलाएगा, उस अणु का parmanukta कहलाएगा। आप सभी कहेंगे कि गुरुजी अणु तो दो प्रकार के होते हैं, एक होता है तत्व का अणु और एक होता है यौगिक का अणु, तो क्या दोनों ही प्रकार के अणु का parmanukta निकलेगा? बिल्कुल सर। और हमेशा ध्यान में रखेंगे कि अणु आपका तत्व का हो या फिर यौगिक का हो, दोनों ही केसेस में आप क्या कर सकते हैं, parmanukta निकाल सकते हैं। साथ ही आप सभी हमेशा ध्यान में रखेंगे कि parmanukta जब भी निकलेगा तो किसका निकलेगा, तो सर अणु का निकलेगा, मॉलिक्यूल्स का निकलेगा। और मैंने इस बात को यहाँ पे डेफिनेशन में भी पिरो दिया है ताकि आपको कोई परेशानी का सामना ना करना पड़े। इसका डेफिनेशन ही होता है कि किसी भी अणु में जितना परमाणु उपस्थित होगा वही उसकी क्या कहलाएगी, parmanukta कहलाएगी।
अब आप कहेंगे कि सर तत्व का अणु क्या होता है और यौगिक का अणु क्या होता है। मेरे मित्र ध्यान दीजिएगा, जैसे आप बात करते हैं ये आपका क्या है, आप कहेंगे सर ये तो O लिखा हुआ है, यानी कि ये ऑक्सीजन का परमाणु है। तो जब आप इसको O2 के रूप में लिख देते हैं तो आप क्या कहते हैं कि सर ये ऑक्सीजन का अणु हो जाता है। ध्यान दीजिएगा, ऑक्सीजन आपका क्या है, आप कहेंगे सर तत्व है, तो ये ऑक्सीजन तत्व का परमाणु है, जबकि ये ऑक्सीजन तत्व का क्या है सर, अणु है। साथ ही ध्यान में रखेंगे कि जैसे आप बात करते हैं HCl की, तो आप क्या कहते हैं कि गुरुजी HCl एक यौगिक है। HCl क्या है, यौगिक है। और नो डाउट आप सबों को मालूम है कि किसी भी यौगिक का सूक्ष्मतम कण क्या होता है, आप कहते हैं सर अणु होता है। तो आप ये कह सकते हैं कि यहाँ पे ऑक्सीजन के दो परमाणु हैं, यानी कि ऑक्सीजन अणु बनने में ऑक्सीजन के कितने परमाणु की जरूरत होती है, दो परमाणु की जरूरत होती है। तो आप ये कह सकते हैं कि सर ऑक्सीजन अणु की जो परमाणुकता हो जाएगी वो कितनी होगी, दो हो जाएगी। साथ ही ध्यान में रखेंगे, यहाँ पे आप सभी देख पा रहे होंगे ये क्या है, आपका यौगिक है, तो जाहिर सी बात है कि HCl का भी अणु होगा। अच्छा ये बताइए कि HCl अणु में कितने परमाणु हैं? आप कहेंगे कि गुरुजी हाइड्रोजन के एक परमाणु है और क्लोरीन के कितने हैं सर, एक परमाणु है। तो एक परमाणु हाइड्रोजन का और एक परमाणु क्लोरीन का कितना हो गया, आप कहेंगे सर दो परमाणु हो गया। इसका मतलब ये हुआ कि HCl की जो परमाणुकता होगी वो कितनी होगी, तो सर दो होगी। HCl की परमाणुकता कितनी होगी, दो होगी। इसी तरह अगर आप बात करते हैं O3 की, यानी कि ओजोन की, तो आप सभी क्या देख पा रहे हैं, आप सभी देख पा रहे हैं कि ओजोन में ऑक्सीजन के तीन परमाणु हैं और इसीलिए ओजोन का परमाणुकता कितना हो जाएगा, आप कहेंगे सर तीन हो जाएगा। इसी तरह अगर आप किसी और अणु की बात करें, जैसे कि आप हाइड्रोजन अणु की बात करें, तो आप क्या कहेंगे कि गुरुजी हाइड्रोजन अणु में हाइड्रोजन के दो परमाणु हैं, इसीलिए इसकी परमाणुकता कितनी हो जाएगी, तो सर दो हो जाएगी। कितनी हो जाएगी, दो हो जाएगी। इसी तरह अगर आप बात करें NH3 की, अमोनिया की बात करें, तो आप सभी क्या देख रहे हैं कि सर अमोनिया में नाइट्रोजन के एक परमाणु है और हाइड्रोजन के तीन परमाणु हैं, तो अमोनिया का परमाणुकता कितना हो जाएगा। आप कहेंगे कैसी बात कर रहे हैं सर, नाइट्रोजन का एक परमाणु है और हाइड्रोजन का तीन परमाणु है, टोटल कितना हो गया सर, चार परमाणु हो गया। इसीलिए अमोनिया की कितनी परमाणुकता होगी, तो सर चार परमाणुकता होगी। मेरे मित्र ध्यान में रखेंगे कि किसी भी अणु में उपस्थित परमाणु के आधार पर परमाणुकता को हम लोग पांच प्रकार में डिवाइड करते हैं। क्या ध्यान में रखेंगे कि किसी भी अणु में उपस्थित परमाणु के आधार पर परमाणुकता को हम लोग कितने प्रकार में डिवाइड करते हैं, पांच प्रकार में डिवाइड करते हैं। अब आप कहेंगे कि सर वो पांच प्रकार कौन कौन सा है, तो आइए उसको भी समझते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप नोट डाउन करना चाहते हैं तो वीडियो को पॉज करके इन सारे चीज़ों को नोट डाउन कर सकते हैं। पहले हम लोग परमाणुकता के तीन प्रकार को देखते हैं, फिर हम लोग दो और प्रकार को देख लेंगे। ध्यान में रखिएगा कि पहला होता है मोनोएटॉमिक मॉलिक्यूल्स, जिसको हम लोग हिंदी में क्या कहते हैं, एक परमाणविक अणु कहते हैं। दूसरा होता है आपका डायएटॉमिक मॉलिक्यूल्स, जिसको हम लोग हिंदी में क्या कहते हैं, द्विपरमाणुविक अणु कहते हैं। और तीसरा होता है आपका ट्राईएटॉमिक मॉलिक्यूल्स, जिसको हम लोग हिंदी में क्या कहते हैं, त्रिपरमाणुविक अणु कहते हैं। मेरे मित्र ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पे शब्द से ही इसका सारा चीज़ निकल रहा है। आप कहेंगे कैसे, तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, मोनोएटॉमिक यानी कि एक परमाणविक।
ऐसा अणु जिसमें क्या हो तो सिर्फ और सिर्फ एक परमाणु हो, उसको हम लोग क्या कहेंगे, एक परमाणविक अणु कहेंगे। और ध्यान में रखेंगे कि आपके पास जितने भी अक्रिय गैस हैं, जितने भी नोबेल गैस हैं, वे सभी के सभी किसका एग्जाम्पल होता है, तो सर मोनोएटॉमिक का एग्जाम्पल होता है, यानी कि एक परमाणविक का एग्जाम्पल होता है। तो जब भी आपसे कोई ये क्वेश्चन पूछे कि मोनोएटॉमिक का एग्जाम्पल कौन कौन सा है, तो आप क्या कहेंगे कि जितने भी अक्रिय गैस हैं वे सभी किसके एग्जाम्पल हैं, तो एक परमाणविक अणु के एग्जाम्पल हैं। ध्यान में रखिएगा कि यहाँ पे मैंने डैश दे करके लिख भी दिया है ताकि आप इसको आसानी से कॉपी में नोट डाउन कर लो और हमेशा हमेशा के लिए याद रख पाओ। साथ ही ध्यान दीजिएगा कि आपका अगला है डायएटॉमिक मॉलिक्यूल्स, जिसको हम लोग हिंदी में क्या कहते हैं, द्विपरमाणविक अणु कहते हैं। हमेशा ध्यान में रखेंगे कि अगर किसी अणु में केवल और केवल दो परमाणु उपस्थित हैं, अगर किसी अणु में केवल और केवल दो परमाणु उपस्थित हैं तो जो उसकी परमाणुकता होगी वो कितनी होगी, तो सर दो होगी। और इस टाइप के अणु को आप क्या कहेंगे, तो द्विपरमाणविक अणु कहेंगे। ध्यान में रखिएगा, इसका बहुत सारा एग्जाम्पल आपको मिल जाएगा और मैंने कुछ एग्जाम्पल यहाँ पे भी लिख दिया है और एग्जाम्पल इसका बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप सभी देख पा रहे होंगे। यहाँ पे मैंने लिखा है H2, क्या देख रहे हैं कि हाइड्रोजन के दो परमाणु हैं यहाँ पे, यहाँ पे है O2 oxygen के दो परमाणु हैं, यहाँ पे है N2 nitrogen के दो परमाणु हैं, यहाँ पे है Cl2 यानी कि क्लोरीन के दो परमाणु हैं, कार्बन मोनोऑक्साइड कार्बन के एक और ऑक्सीजन के एक, दोनों मिलकर के कितना हो गया सर, दो हो गया। और यहाँ पे सोडियम क्लोराइड है यानी कि सोडियम के एक परमाणु और क्लोरीन के एक परमाणु, दोनों मिलकर के कितना हो गया सर, दो हो गया। तो आप हमेशा ये भी ध्यान में रखेंगे कि जितने भी डायएटॉमिक मॉलिक्यूल्स होते हैं, द्विपरमाणविक अणु होते हैं, उसका परमाणुकता कितना होता है, तो आप सभी कहेंगे कि गुरुजी दो होता है। कितना होता है, दो होता है। साथ ही ध्यान में रखेंगे कि आपका अगला है ट्राई एटॉमिक मॉलिक्यूल्स। ध्यान दीजिएगा, इसको हिंदी में हम लोग क्या कहते हैं, त्रिपरमाणविक अणु कहते हैं, यानी कि ऐसा अणु जिसमें कितने परमाणु उपस्थित हो सर, तीन परमाणु उपस्थित हो। तो कोई भी अणु जिसमें तीन परमाणु उपस्थित होगा उसको आप क्या कहेंगे, त्रिपरमाणविक अणु कहेंगे। और इसके एग्जाम्पल क्या हो सकते हैं, तो आप सभी देख पा रहे होंगे यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड लिखा हुआ है, यानी कि कार्बन के एक परमाणु और ऑक्सीजन के दो परमाणु, दोनों मिलकर के कितने हो जाएंगे, तो सर तीन हो जाएंगे। तो कार्बन डाइऑक्साइड की परमाणुकता कितनी होगी, आप कहेंगे सर तीन होगी। साथ ही आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे O3 लिखा हुआ है, तो आपके एग्जाम में कभी कभी ये सीधे सवाल पूछा जाता है कि निम्नलिखित में से त्रिपरमाणविक अणु है और आपके ऑप्शन में ओजोन जरूर रहता है। ध्यान में रखिएगा कि O3 को हम लोग क्या कहते हैं, ओजोन कहते हैं। तो आप सभी क्या कहेंगे कि ओजोन जो है वो त्रिपरमाणविक अणु का उदाहरण है और इसकी परमाणुकता कितनी होती है, तो सर तीन होती है। साथ ही आपका नेक्स्ट है H2S, जिसको हम लोग हाइड्रोजन सल्फाइड कहते हैं। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे हाइड्रोजन के दो परमाणु हैं और सल्फर के एक परमाणु है, दोनों मिलकर के कितना हो जाएगा, तो सर तीन हो जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि हाइड्रोजन सल्फाइड की परमाणुकता कितनी होगी, तीन होगी। अब आप सीधे तौर पे ये कह सकते हैं कि गुरुजी जो मोनोएटॉमिक मॉलिक्यूल्स होगा यानी कि जो एक परमाणविक अणु होगा उसकी parmanukta एक होगी। जो डायएटॉमिक मॉलिक्यूल्स होगा यानी कि द्विपरमाणुक अणु होगा उसकी parmanukta दो होगी। और जो ट्राइएटॉमिक मॉलिक्यूल्स होगा उसकी parmanukta कितनी होगी? आप कहेंगे सर तीन होगी। ये हम लोग और दो प्रकार को देख लेते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप नोट डाउन करना चाहते हैं तो वीडियो को पॉज करके इन सारे चीज़ों को नोट डाउन कर सकते हैं। आपका जो अगला प्रकार है वो है टेट्रा एटॉमिक मॉलिक्यूल्स। ध्यान दीजिएगा, इसको हम लोग हिंदी में क्या कहते हैं? तो सर इसको हिंदी में हम लोग चतुर्थ परमाणविक अणु कहते हैं, यानी कि वैसा अणु जिसमें चार परमाणु उपस्थित हो उसको आप क्या कहेंगे? टेट्रा एटॉमिक मॉलिक्यूल्स कहेंगे। और ध्यान में रखेंगे कि अगर चार परमाणु उपस्थित होगा तो इस टाइप के जो अणु होंगे उसकी parmanukta कितनी होगी? आप सभी कहेंगे गुरुजी चार हो जाएगी। कितनी हो जाएगी? चार हो जाएगी। और ध्यान में रखेंगे कि इसका एग्जाम्पल कौन कौन सा है, तो जो आपका फास्फोरस है इसमें कितने परमाणु होते हैं? तो सर चार परमाणु होते हैं। साथ ही जो एन एच थ्री अमोनिया है इसमें कितने परमाणु आप देख पा रहे होंगे? तो सर चार परमाणु है। कैसे? तो नाइट्रोजन का एक परमाणु और हाइड्रोजन का तीन परमाणु, दोनों को मिलाएंगे तो कितना हो जाएगा सर? चार परमाणु हो जाएगा। ठीक उसी तरह जो आपका सल्फर ट्राइऑक्साइड है यहाँ भी क्या है सर? तो चार परमाणु है, सल्फर के एक परमाणु है और ऑक्सीजन के तीन परमाणु है। तो हमेशा ध्यान में रखना है कि अगर किसी भी अणु में चार परमाणु उपस्थित होता है तो उस अणु को हम लोग क्या कहते हैं? चतुर्थ परमाणविक अणु कहते हैं। और इस टाइप के अणु की parmanukta कितनी होती है? आप कहेंगे चार होती है। साथ ही ध्यान में रखेंगे कि अगर किसी अणु में चार से अधिक परमाणु उपस्थित है तब इसको हम लोग क्या कहते हैं? बहुपरमाणविक अणु कहते हैं, यानी कि इंग्लिश में पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल्स कहते हैं। क्या ध्यान में रखना है कि अगर किसी अणु में चार से अधिक परमाणु उपस्थित है तो इस टाइप के अणु को आप क्या कहेंगे? बहुपरमाणविक अणु कहेंगे। और इंग्लिश में क्या कहेंगे? तो आप पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल्स कहेंगे। ध्यान में रखेंगे कि जो आपका सल्फर का मॉलिक्यूल्स होता है इसमें आठ परमाणु होता है। इसका मतलब ये हुआ ये जो आठ है वो क्या है सर? चार से ज्यादा है। तो इस टाइप के अणु को आप क्या कहेंगे? बहुपरमाणविक अणु कहेंगे। और इसकी parmanukta कितनी होगी? तो सर सल्फर में आठ मॉलिक्यूल्स उपस्थित है, इसीलिए इसकी parmanukta कितनी हो जाएगी? आठ हो जाएगी। ध्यान दीजिएगा, आपका अगला एग्जाम्पल है सी एच फोर। आप सभी देख पा रहे होंगे यहाँ पे कार्बन के एक परमाणु है और हाइड्रोजन के चार परमाणु हैं। जब आप इसको जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा? आप कहेंगे सर पांच हो जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि सी एच फोर मीथेन की जो parmanukta होगी वो कितनी होगी? तो सर पांच होगी। साथ ही यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे एच एन ओ थ्री लिखा हुआ है, जिसको हम लोग नाइट्रिक एसिड बोलते हैं, जहां पे हाइड्रोजन के एक परमाणु है, नाइट्रोजन के एक परमाणु है और ऑक्सीजन के तीन परमाणु है। सबको जब आप जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा? तो सर पांच हो जाएगा। यानी कि नाइट्रिक एसिड की जो parmanukta होगी वो कितनी होगी? आप कहेंगे सर पांच होगी।
साथ ही आप सभी देख पा रहे होंगे यहाँ पे H2SO4 लिखा हुआ है, हाइड्रोजन के दो परमाणु हैं, सल्फर के एक परमाणु है और ऑक्सीजन के चार परमाणु हैं। तो दो एक तीन और फिर आपका ऑक्सीजन का चार कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा। यानी कि सल्फ्यूरिक एसिड का जो parmanukta होगा वो क्या होगा, तो आप सभी कहेंगे सर सात हो जाएगा। मेरे मित्र ध्यान में रखेंगे हमेशा इस चीज़ को कि किसी भी अणु में जितना परमाणु उपस्थित होता है वही उसकी क्या कहलाती है, parmanukta कहलाती है। और किसी भी अणु में जो उपस्थित परमाणु होते हैं उसके आधार पर हम लोग क्या करते हैं, atomicity के अलग अलग प्रकार को देखते हैं। अगर कहीं पे एक परमाणुविक लिखा हुआ है इसका मतलब ये हुआ कि उस अणु की parmanukta एक होगी। कहीं पे द्विपरमाणुक अणु लिखा हुआ है तो उसकी parmanukta कितनी होगी, दो होगी। और अगर कहीं पे त्रिपरमाणुविक अणु लिखा हुआ है तो त्रिपरमाणुविक अणु की parmanukta कितनी होगी, आप कहेंगे तीन होगी। और साथ ही साथ अगर कहीं पे टेट्रा एटॉमिक मॉलिक्यूल्स लिखा हुआ है यानी कि चतुर्थ परमाणविक अणु लिखा हुआ है तो इसकी parmanukta कितनी हो जाएगी, चार हो जाएगी। और जहां भी पॉली एटॉमिक मॉलिक्यूल्स की बात आएगी, बहुपरमाणविक अणु की बात आएगी, आप सभी क्या कहेंगे, इसकी जो parmanukta होगी वो चार से अधिक होगी। मेरे मित्र उम्मीद करते हैं कि अब आपको parmanukta क्या होता है और parmanukta के कितने प्रकार होते हैं और parmanukta कैसे निकाला जाता है ये चीज़ आसानी से समझ में आ गया होगा। आइए इससे संबंधित हम लोग कुछ एग्जाम्पल क्वेश्चन देख लेते हैं ताकि आपको ये पता चल पाए कि आपके एग्जाम में इससे संबंधित क्वेश्चन किस टाइप से पूछे जाते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप नोट डाउन करना चाहते हैं तो वीडियो को पॉज करके इन सभी चीज़ों को नोट डाउन कर सकते हैं। आपका जो पहला क्वेश्चन है आज के इस सेशन का, क्वेश्चन नंबर वन, बड़ा ही आसान सा सवाल आपसे पूछा जा रहा है कि फास्फोरस की परमाणविकता है। आपका ऑप्शन दिया हुआ है तीन, दूसरा ऑप्शन है चार, तीसरा ऑप्शन है पाँच और चौथा ऑप्शन है सात। बताइए क्या होगा इसका आंसर। आप सभी कहेंगे कि सर अभी जस्ट बताया है आपने कि फास्फोरस के अणु जब भी हमको दिखेगा तो वो P4 के रूप में दिखेगा। हम लोग यहाँ पे क्या देख पा रहे हैं कि फास्फोरस के अणु में फास्फोरस के कितने परमाणु हैं, चार परमाणु हैं। इसकी parmanukta कितनी हो जाएगी, आप कहेंगे सर इसकी parmanukta चार हो जाएगी। तो आप बताइए कि सही आंसर क्या हो जाएगा। आप सभी कहेंगे sir option number B is the right answer of this question. उम्मीद करते हैं समझ पाए होंगे। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आपका जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, बड़ा ही आसान सा सवाल ये भी आपसे पूछा जा रहा है कि फास्फोरस की परमाणविकता क्या है। आपका ऑप्शन दिया हुआ है द्विपरमाणु, दूसरा ऑप्शन है बहुपरमाणु, तीसरा ऑप्शन है एक परमाणु और चौथा ऑप्शन है चतुःपरमाणुक। बताइए ना बनेगा, आसानी से बन जाएगा। आप सभी कहेंगे कि सर अभी जस्ट हम लोगों ने देखा है कि फास्फोरस का अणु हमको जब भी दिखेगा तो P4 के रूप में दिखेगा और हम सभी क्या कहते हैं कि गुरुजी फास्फोरस की जो parmanukta होती है वो कितनी होती है, चार होती है। और आपने अभी जस्ट ये भी देखा है कि अगर किसी अणु की parmanukta चार होती है तो उसको हम लोग किस प्रकार का अणु कहते हैं, आप सभी कहेंगे कि सर उसको हम लोग चतुर्थ परमाणविक अणु कहते हैं। क्या कहते हैं, चतुर्थ परमाणविक अणु कहते हैं। और इंग्लिश में इसी को हम लोग क्या कहते हैं, तो सर इंग्लिश में इसी को हम लोग टेट्रा एटॉमिक मॉलिक्यूल्स कहते हैं। तो आप बताइए कि आपके इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा। आप सभी कहेंगे sir option number D is the right answer of this question. मेरे मित्र ध्यान में रखिएगा कि आपके ऑप्शन में जो द्विपरमाणुक दिया हुआ है इसका मतलब ये हुआ कि अगर कोई अणु में कितना परमाणु हो सर, दो परमाणु हो, तो उसको आप क्या कहेंगे? तो सर आप उसको द्विपरमाणुक अणु कहेंगे। आपके दूसरे ऑप्शन में दिया हुआ है बहुपरमाणु, तो आप सभी कहेंगे कि सर अगर किसी अणु में चार से ज़्यादा परमाणु उपस्थित होंगे तब हम लोग उसको क्या कहेंगे? बहुपरमाणुक अणु कहेंगे। और आपके तीसरे ऑप्शन में दिया हुआ है एक परमाणु, तो आप सभी कहेंगे कि सर जितने भी अक्रिय गैस हैं वे सब के सब किसके एग्जाम्पल हैं? तो सर एक परमाणुक अणु के उदाहरण हैं। उम्मीद करते हैं समझ पाए होंगे। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आपका जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, बड़ा ही आसान सा सवाल आपसे पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन परमाणु बहुपरमाणविक हैं। आपका ऑप्शन दिया हुआ है फास्फोरस, दूसरा ऑप्शन है क्लोरीन, तीसरा ऑप्शन है आर्गन, चौथा ऑप्शन है गंधक। बताइए ना बनेगा? आसानी से बन जाएगा। आप सभी कहेंगे कि सर हमारे पहले ऑप्शन में फास्फोरस की बात की जा रही है और हम सबों को मालूम है कि फास्फोरस का जो अणु होता है वो किस रूप में होता है? तो सर P4 के रूप में होता है। यानी कि फास्फोरस की parmanukta कितनी होगी? आप कहेंगे चार होगी, और इसीलिए ये कौन सा अणु होगा? तो सर ये चतुर्थ परमाणविक अणु होगा, यानी कि टेट्रा एटॉमिक मॉलिक्यूल्स होगा। जबकि आपके दूसरे ऑप्शन में दिया हुआ है क्लोरीन, आप सभी कहेंगे कि सर क्लोरीन का जो अणु होता है वो Cl2 के रूप में होता है। इसका मतलब ये हुआ कि क्लोरीन की अणु की parmanukta कितनी है? दो है। तो ये क्या हो जाएगा आपका? डायएटॉमिक मॉलिक्यूल्स हो जाएगा, यानी कि द्विपरमाणुक अणु हो जाएगा। आपका तीसरा ऑप्शन है आर्गन। आप सभी कहेंगे कि गुरुजी आर्गन जो है वो एक अक्रिय गैस है और इसीलिए ये किसका उदाहरण हो जाएगा? तो एकल परमाणविक अणु का उदाहरण हो जाएगा, यानी कि मोनोएटॉमिक मॉलिक्यूल्स का उदाहरण हो जाएगा। जबकि आपका चौथा ऑप्शन है गंधक, जिसको हम लोग क्या कहते हैं? तो सर सल्फर कहते हैं। और आप सबों को मालूम है कि सल्फर के जो अणु होते हैं वो आपको S8 के रूप में दिखता है। आप सभी क्या कहेंगे कि सर यहाँ पे चार से अधिक परमाणु उपस्थित हैं और हम सभी ने अभी जस्ट देखा है कि अगर किसी अणु में चार से अधिक परमाणु उपस्थित होता है तब उसको हम लोग क्या कहते हैं? बहुपरमाणविक अणु कहते हैं, यानी कि पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल्स कहते हैं। तो आपसे जो क्वेश्चन पूछा जा रहा है उसका आंसर क्या हो जाएगा? आप सभी कहेंगे कि सर गंधक जो है वो किसका उदाहरण है? बहुपरमाणविक अणु का उदाहरण है, इसीलिए हमारे इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। उम्मीद करते हैं समझ पाए होंगे। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आपका जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, बड़ा ही आसान सा सवाल आपसे पूछा जा रहा है कि सल्फर की parmanukta क्या है। आपका ऑप्शन दिया हुआ है बहुपरमाणु, दूसरा ऑप्शन है द्विपरमाणु, तीसरा ऑप्शन है एक परमाणु और चौथा ऑप्शन है त्रिपरमाणु। बताइए क्या होगा इसका आंसर। आप सभी कहेंगे कि सर सल्फर जो है वो बहुपरमाणुक अणु का उदाहरण है, इसीलिए हमारे इस क्वेश्चन का आंसर सीधे सीधे क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। उम्मीद करते हैं समझ पाए होंगे। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आपका जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, बड़ा ही आसान सा सवाल आपसे पूछा जा रहा है कि सल्फर की परमाणविकता डैश है। आपका ऑप्शन दिया हुआ है द्विपरमाणु, दूसरा ऑप्शन है चतुर्परमाणु, तीसरा ऑप्शन है बहुपरमाणु और चौथा ऑप्शन है एक परमाणु। बताइए क्या होगा इसका आंसर। मेरे मित्र, इस क्वेश्चन का आंसर आप सबों के ऊपर छोड़ता हूं और आप सभी इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। आपके कमेंट का इंतजार रहेगा। बहरहाल चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आपका जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, क्या पूछा जा रहा है आपसे? आपसे पूछा जा रहा है कि डैश एकल परमाणु अणु का एक उदाहरण है। आपका ऑप्शन दिया हुआ है आर्गन, दूसरा ऑप्शन है सल्फर, तीसरा ऑप्शन है फास्फोरस और चौथा ऑप्शन है हाइड्रोजन। क्या होगा इसका आंसर? आपसे क्वेश्चन करा जा रहा है कि इन चारों में से कौन सा एकल परमाणु अणु का उदाहरण है। आपका पहला ऑप्शन है आर्गन। आप सभी क्या कहेंगे कि सर आर्गन जो है ये एक अक्रिय गैस है और जितने भी अक्रिय गैस होते हैं वे सब के सब किसके उदाहरण होते हैं? एकल परमाणु अणु के उदाहरण होते हैं। तो आप बताइए सही आंसर क्या हो जाएगा? आप सभी कहेंगे sir option number A is the right answer of this question. ध्यान में रखिएगा कि आपके दूसरे ऑप्शन में है सल्फर। आप सभी कहेंगे कि सर सल्फर का जो मॉलिक्यूल्स होता है वो S8 के रूप में होता है, इसीलिए सल्फर हमारा क्या हो जाएगा, बहुपरमाणुक अणु का उदाहरण हो जाएगा। साथ ही आपके तीसरे ऑप्शन में है फास्फोरस। आप कहेंगे कि सर इसका जो अणु होता है वो P4 के रूप में दिखता है और हम सबों को अच्छे से मालूम है कि फास्फोरस जो है वो चतुर्थ परमाणुक अणु का उदाहरण है। साथ ही आपके अगले ऑप्शन में है हाइड्रोजन। आप सभी कहेंगे कि सर हाइड्रोजन का जो मॉलिक्यूल्स होता है उसमें हाइड्रोजन के दो परमाणु होते हैं और इसीलिए हम ये कह सकते हैं कि हाइड्रोजन का जो अणु होगा वो द्विपरमाणुक अणु का उदाहरण होगा, यानी कि डाई एटॉमिक मॉलिक्यूल्स का उदाहरण होगा। मेरे मित्र, parmanukta से संबंधित आपके ग्रुप डी एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो आपका कुछ इसी तरह से होता है और मेरे ख्याल से अब आपको parmanukta से संबंधित किसी भी प्रकार के क्वेश्चन को करने में कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। जब भी आपको इस टाइप का प्रश्न मिलेगा मेरे समझ से आप सीटी बजाते हुए उसको आसानी से सॉल्व कर लेंगे। साथ ही उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और हाँ, अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा ताकि इस तरह के एग्जाम रेलेवेंट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे और आप उसको सबसे पहले देख पाओ। मिलते हैं फिर अगले सेशन में, तब तक के लिए best of luck, thank you, have a nice day.